भाई ये क्या है भाई ये टोफी है भाई ये कोई आम टोफी नहीं है इसकी कीमत है दो हजार रुपे भाई ऐसा क्या खास है इसमें भाई दो हजार रुपे दे तो बताऊंगा ये ले भाई भाई इसे खाने से दिमाग तेज होता है भाई मुरे तो विश्वास ही नहीं हो चल बता, एक किलो चावल में कितने दाने होते हैं, भाई पता नहीं, अब इसे खा, अब ये बता कि एक दर दिन केले में कितने केले होते हैं, भाई पारा, देखोंगे ना भीबाद तेज, भाई, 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 भा यह बाई यार उमर लंबी करने का को तरीका बता बाई शादी कर ले उससे क्या उमर लंबी हो जाएगी नहीं उमर लंबी की इच्छा खतम हो जाएगी मुबारक हो तुम को ये शादे तुम्हारी准 मुझे नहीं बहुत भूग लगग लगए मुझे ये भूग लगए भाई ये बता गौर्मेंट उस्पिटल हो प्राविट हो प्राविट हो प्राविट हो या फरक है गौर्मेंट हस्पिटल में इंसान की जान जाती है और भाई प्राइवेट में? भाई प्राइवेट में इंसान की जान, जमीन और जायता चम्टा थी और भाई तू की उदास मेठ है? अरे यार मेरी तो जिन्द की खराब है कुछ भी करने जाता हूं बुरा ही होता है क्यों भाई ऐसा क्या हो गया? कल मेरी बंदी आई मुझे सप्राइज करने घर पे उसको चोर समझ की बीड़ दिया छोड के चली गई मुझे इस गम में शराप भी पापा ने पकड़ दिया और गर से निकाल दिया मुझे फिर सोचा कि अक्सिदे निकर के मर जाओ पाइक के ब्रेक निकाली वो भी तू अपने भाईया के लिए मांग के ले गया भाईया भाईया तो कुछ नहीं मैंने सोचा कि कोल्टरिक में जहर डाल के मर जाओ वो कोल्टरिक में तू भी गया दोक्टर अबे इसाने रोक अरे जीजा जी ने मेरे को पेचान के से लिया जी में उनका साला हूँ तेरे घड़बालों ने यही सिखाया दू जै अबे साले तू जीजा भी मुने माप कर जो यार प्रेम एक मुहावरी का मतलब बताई हो खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा खुशी रोजाना छुपकर अपने बॉइफरेंट से मिलने जाती थी एक दिन उसके पापा ने उसे रंगे हातों पकड़ लिया और उसे घर से बहार निकाल दिया तब से खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा तो बच्चो आज हम पढ़ेंगे म्यूजिक जी सर लेकिन एक बात याद रखना हम जो भी बात करेंगे वो म्यूजिक में करेंगे जी सर तो मेरे साथ गाओ एक मिनिट सर रमेश भाई मेरे अममे खंबेश चपक दिये हैं तु जल्दी आजा आतो रुक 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 सर मुझे जाना राक के बोलो और भाई गीटार लेके काया रहा है भाई गीटार सीखा था जिसको पटाने के लिए आज ओपर आया है उससी के साधी में बजाने के लिए तुझे पता है प्रीम मैंने जुड़वा मूवी देखी थी तो मुझे जुड़वा बच्चे पैदा हो रहा है और तुझे पता है मेरी बीवी ने थ्री डेट्स मूवी देखी थी तो उसको एक साथ तीन बच्चे पैदा हुए अबे घजू तुझे क्या हुआ तू कहां जा रहा है यार मेरी बीवी प्रेगनेंट है और आज वो टीवी पे अली बाबा चालीश चोड़ देख रही है ओ आज तो मेरी फ्रेंड का कॉल आ है हाई फ्रेंड केसी हो एक दम मस्त वो कोण हरे ये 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 तो मेरी हस्बेंड है तुम भी कुछ बोलो ना आई लव यू भाई एक ससुर जी ने अपनी बहु को कहा कि बेटा इलाईची तुमारी सासुमा का नाम है और हमारे घर में बड़ों का नाम मिलेते भाई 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 ने का ठीक है ससुर जी आगे से गलती नहीं होगी भाई फिर क्या हुआ भाई अगले दिन भाई कहती ससुर जी सासुमा खतम हो गई है आते में लेते आना जोर का जटका हालो से लगा मेरी रे सास की पाँच बेटिया दो अन पढ़ दो गवार सातियों मेरे ही करब में भैसिया लिखी थी मेरे ही करब में भैसिया लिखी थी मारी किसमत की मार सातियों वाँ कहां से आ रहा है? ममी मूवी देखने गया था कौन सी? मा की ममता उपर जा बेटे एक मूवी और लगी है कौन सी? बाप का कहर यार मैने सुना तरी नहीं नहीं शादी हुई है तो शादी में कुछ बोला बाई मांग भरने की सजा मैं कुछ इस तरीके से पा रहा हूं वावा वावा बाई मांग भरने की सजा मैं कुछ इस तरीके से पा रहा हूं वावा वावा हमारा देश अजाद कब हुआ था सर कोशिश तो ठारा सो सो तावन से चल रही थी लेकिन हमें अजादी उन्निस सो सिंतालीस में मिली क्या बात है यह बता हुमारी प्रिश्वी गोल है साइंटेस्ट कोशिश तो पूरी कर रहें लेकिन अभी तक सावित नहीं कर पाएं या बात है जाओ मारा जाकर बैठो ठीक है सर मेरा तो हुगया बाई मेरे तो सारे आंसर ठीक थे थे तो मुझे आंसर पता दे नहर थी थी ठीक है अभी बाई सू जो कोशिन तूश्म तो सर कोशिश तो 1857 से चल रही थी पर कामया भी 1947 में जाके मिली बाई पागल हो गया क्या सर साइंटेस्ट कोशिश तो कर रहे हैं पर सिद नहीं कर रहे हैं पापा सुबह एक बिल्ले ने मेरा रास्ता कार दिया फिर क्या हुआ आगे जाके अक्सी दंट हो गया इसका तेरा न आज क्या आप मुझे पापा ने अपना दोस्त समझोगे ठीक है क्या हम दोस्त है हाँ बेटा अब हम दोस्त है ओई दिपग भाबी को समझा दे बहुत डानती है मुझे अच्छा नूर मेरे एक सवाल का जवाब दे अगर तुझे रास्ते में एक दसका और एक पांच का नोट पड़ा हुआ मिले तो तू कौन सवाल उठाएगी दसका दसका तभी लोग बोलते हैं के लड़कियों में अकल नहीं होती तू दोनों नहीं उठा सकती थी पाप की नजर में सेर होता है मा की नजर में गाएं की तरह सरीप होता है बहन की नजर में कुटा है तू कुटा थाएगा तू कुटा तू कुटा